हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel genius himansh में। आज हम प्रीवियस ईयर का पेपर कर रहे हैं एस्टेट का, जो 15/9/2023 को हुआ था, हिस्ट्री का है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। देखिए, ये सिर्फ एस्टेट वालों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये BPSC 3.0 या 4 सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए इसे स्टार्ट करते हैं और वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। देखिए, इसका फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हड़प्पा सभ्यता में सबसे दक्षिण स्थल कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दैमाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु क्षेत्र में आने वाली प्रथम प्रजाति कौन सी थी? तो वो थी प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड नंबर, वक्राकार ईंट का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, चंदुअड़ो से। नेक्स्ट, कहाँ से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाला एक पुरुष ध्यान की मुद्रा में बैठा मिला है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉरिडियम या हेक्सास्टिकम किस फसल की प्रजाति है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जौ की। नेक्स्ट, मध्य शहर का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, धोलावीरा से। नेक्स्ट है, किस सैंधव शहर का सबसे समृद्ध उद्योग सीप उद्योग था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, लोथल से। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त किस वंश का शासक था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, मौर्य वंश का। नेक्स्ट टाइम ब्रह्मदत्त की हत्या कर पुष्यमित्र ने किस वंश की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, शुंग वंश की। बौद्ध धर्म ग्रहण करने के लिए अशोक को प्रभावित करने वाला भिक्षु कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, उपगुप्त। नेक्स्ट, विश्व के इतिहास में एकमात्र राजा कौन था जिसने कलिंग युद्ध जीतकर विजय का त्याग कर दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, अशोक ने। नेक्स्ट, अशोक ने धार्मिक अधिकारों, अधिकारियों को नियुक्त किया जिन्हें कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धम्म महामात्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अशोक का जोगड़ा शिलालेख किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ओडिशा में।
नेक्स्ट, इनमें से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सोना और उत्तरा दक्षिण भारत। नेक्स्ट, पुनर्जागरण की शुरुआत किस सदी में हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चौदहवीं शताब्दी में। यूटोपिया किसके द्वारा लिखा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थॉमस मोरे के द्वारा। थॉमस मोर को यूटोपिया ने समाज की समस्याओं के लिए दोष दिया, तो समाज ही। सियना में अच्छी और बुरी सरकार का रूपक किसे, किसके द्वारा बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, एम्ब्रोगियो लॉरेंजेटी के द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कलाकार को पैंथियन में दफनाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राफेल को। पृथ्वी का चक्कर किसने लगाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, वास्को डिगामा ने। नेक्स्ट, मैरी ने किससे शादी की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, फिलिप से। जो सुधार फ्रांस में क्रांति से हुए उसे इंग्लैंड ने कैसे हासिल किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इनमें सबसे, यानी श्वेत क्रांति, रक्तहीन क्रांति और गौरवपूर्ण क्रांति तीनों से ही उसने प्राप्त किया था। सबसे कम उम्र में इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन बना था? तो वो था छोटा पिट। भारत के सेंट्रल बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी डी 1935 में। नेक्स्ट 1832 में हैजे की महामारी में कितने लोगों की मृत्यु हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इकतीस हजार लोगों की। जिस तरह अफीम खिलाकर चीनियों की आदत बिगाड़ी गई, वैसे अंग्रेजों ने भारतीयों के साथ कैसा किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लिप्टन चाय का विज्ञापन देकर। नेक्स्ट है नागानंद किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये राइट आंसर हो जाएगा इसका सी, हर्षवर्धन के द्वारा। हर्षवर्धन के द्वारा प्रयाग में कितनी धार्मिक सभाएँ आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, छह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको हर्षवर्धन का संरक्षण प्राप्त था? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी को, यानी मौर्य, दिवाकर और जयसेना तीनों को ही हर्षवर्धन का संरक्षण प्राप्त था।
नेक्स्ट बाणभट्ट वनपालकों ने के संबंध में जानकारी देते हैं तो वनपाल कौन थे? तो वो थे आपके वन रक्षक। भोग क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आवधिक पेशकश। किस शिलालेख में लता, मालव, गुजरों को चालुक्यन शासक के सामंतों के रूप में दर्शाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ऐहोल शिलालेख। नेक्स्ट, बाण ने हर्षचरित में हरिणी का कुरंगिका का उल्लेख किया है, वे कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, नाचती लड़कियाँ। मैवेंडर राज्यों की दक्षिणी सीमा कहाँ तक जाती थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कुमारी अंतर्द्वीप तक। चोलों और रोमनों के बीच किस रास्ते से होकर व्यापार हुआ करता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लाल सागर के रास्ते से। कणंगी कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, मनाइकन की बेटी। चोलों के समकालीन उत्तरी भारत पर किस मुसलमान ने आक्रमण किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महमूद, सॉरी, महमूद गजनी ने। ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट, इनमें से कौन एक चोलकालीन शिक्षा का केंद्र था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, यानी त्रिभुवनी, तिरुवादुतुराई और तिरुवरियोरा, तीनों में ही क्या था? चोलकालीन शिक्षा का केंद्र था। नेक्स्ट, चोल वंश का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजराज प्रथम को। ग्राम्य प्रशासन की इकाई क्या थी? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा बी, उर। फ्रांसीसी क्रांति के समय फ्रांस पर किसका शासन था? तो लुई सोलवे का। आतंक का राज किसने स्थापित किया था? तो वो किया था रॉबेस्पियर ने। दिद्रो किस तरह का लेखक था? तो वो था विश्वकोश का संपादक। नेशनल असेंबली ने कब करों, कर्तव्यों, बंधनों वाली सामंती व्यवस्था के उन्मूलन का आदेश पारित किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1789 में। रॉबेस्पियर का, सॉरी, रॉबेस्पियर का पूरा नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैक्स मिलियन रॉबेस्पियर। नेक्स्ट, किसे निष्क्रिय नागरिक नहीं माना जाता था? तो वो थे धनी लोगों को।
मुसोलिनी पार्टी का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, फासिस्ट पार्टी। स्पेन में किस तानाशाह का उदय हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रैंको का। तुष्टिकरण की नीति को सबसे ज्यादा समर्थन किसने दिया था? तो वो दिया था चैम्बरलेन ने। नेक्स्ट, किस समझौते के द्वारा चेकोस्लोवाकिया की क्षेत्रीय संप्रभुता उल्लंघन किया गया था? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा म्यूनिख समझौते के द्वारा। पर्ल हार्बर क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौसैनिक अड्डा। जर्मनी के किस शहर पर मित्र देशों ने सर्वाधिक बम गिराए थे? तो वो था आपका ड्रेसडेन पर, यानी बीस का राइट आंसर हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद किस राजधानी शहर का बंटवारा कर दिया गया था? तो वो था बर्लिन का। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उतबी। प्रथम खलीफा का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अबू बक्र। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दिल्ली में। शमसी वंश या इल्बारी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, नसरुद्दीन महमूद शाह। रजिया ने लगभग कितने दिनों तक शासन किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन वर्ष छह माह तक। कुरान खां किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। लाल महल में किसने राज्य रोहन करवाया था? तो वो थे अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अकबर, जो अकबर 1555 से 1606 की गलत है, सुमेलित नहीं है। अकबर ए दीन इलाही किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये किया गया था 1580 में। नेक्स्ट है, कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चित्तौड़ का युद्ध 1570। इनमें से किस ग्रंथ का फारसी में अनुवाद बदायूनी ने नहीं किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपनिषद का। दक्कन विजय के बाद किन तीन नए सूबों को अकबर ने अपने साम्राज्य में शामिल कर लिया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, बरार, खानदेश और अहमदनगर को।
तारीख शेरशाही के बारे में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह तोहफा ए अकबर शाही से अलग ग्रंथ है। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? देखिए दोस्तों, जो नहीं वाले क्वेश्चन है इस पर ज़्यादा फोकस करिएगा क्योंकि इसी से हमारा क्वेश्चन राइट होते हुए भी रॉन्ग हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बंजर दो साल से ज़्यादा समय तक खाली रहने वाली ज़मीन। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड रॉबर्ट क्लाइव। सिराजुद्दौला के चचेरे भाई नवाब में एक प्रतिद्वंदी था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी पूर्णिया। निम्नलिखित में से किसने असफी इमामबाड़ा का निर्माण कराया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आसफ उद्दौला ने। निम्नलिखित में से किस किले को अंग्रेजों के द्वारा पूर्व का ट्रॉय कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गिंगी किले को। बंगाल में शासन की दोहरी प्रणाली की स्थापना किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट क्लाइव ने। नेक्स्ट, बक्सर की लड़ाई ने अंग्रेजों को भारत में अपना शासन स्थापित करने की कुंजी प्रदान की। 1765 में संपन्न इलाहाबाद की संधि ने अंग्रेजों को बंगाल में अपना शासन स्थापित करने में सक्षम बनाया। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फर्स्ट और सेकंड दोनों ही कथन क्या है, सही है। बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग होकर किसके अधीन हो गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुर्शिद कुलीन खां का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल होने वाले नेता होने वाले किस नेता को रंगून निर्वासित कर दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बहादुर शाह जफर को। पटना में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किसके नेतृत्व में आरंभ किया गया था? तो वो थे पीर अली के। निम्नलिखित में से वह कौन सा स्थान था जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से अछूता रहा? तो वो था बी मद्रास। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? तो वो थे मिर्जा गालिब ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद प्रथम भारत सचिव किसे नियुक्त किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड स्टैनली को। लखनऊ में विद्रोहियों और अंग्रेजों के बीच सबसे भीषण लड़ाई कहाँ हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेजिडेंसी के पास।
सुभाष चंद्र बोस के त्याग पत्र के बाद कांग्रेस का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, राजेंद्र प्रसाद को। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 26 जुलाई 1876 को। कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं उसे लेके रहूँगा? तो वो कहा था उन्होंने लखनऊ 1916 के समझौते में, अधिवेशन में, सॉरी। नेक्स्ट, थियोसॉफिस्ट किसके सुदृढ़ीकरण और पुनर्जागरण की वकालत करते हैं? तो वो है हिंदू धर्म, पारसी धर्म और बौद्ध धर्म। किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पे प्रार्थना, याचना, विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया था? तो वो थे बीजी तिलक। वर्ष 1932 में एक दीक्षांत समारोह के दौरान किसने गवर्नर पर गोली चलाई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सुनीता चौधरी। निम्नलिखित में से निम्न में से किस आंदोलन के दौरान वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्षक गीत बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन। गांधी जी के पिता का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा करमचंद गांधी। गांधी जी के द्वारा बीएचयू में दिए गए भाषण का सार्वजनिक विरोध किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एनी बेसेंट ने। नेक्स्ट, स्वर्ण मंदिर के साथ अमृतसर में एक और मशहूर मंदिर कौन सा है? तो वो है दुर्गियाना मंदिर। बिहार विद्यापीठ के लिए किस समाज सेवी ने अपनी जमीन दी थी? तो वो थे मौलाना मजहर उल हक ने। साइमन कमीशन का भारत भर विरोध क्यों हुआ था? क्योंकि इसमें एक भी सदस्य भारतीय नहीं था। मुस्लिम बहुल पश्चिमोत्तर भारत में मुस्लिम के लिए अलग होमलैंड की वकालत किसने की थी? तो वो थे मोहम्मद इकबाल ने। सैयद अहमद खान ने एमए कॉलेज की स्थापना कब की थी? तो वो की थी अठारह सौ पचहत्तर में। किस वायसराय ने पीर पीर रिपोर्ट का झूठ का पुलिंदा कहा है? तो वो थे लिन लिथगो ने। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी ने कौन सा नारा दिया था? करो या मरो का। नेक्स्ट, किस प्रोजेक्ट के तहत अमेरिका ने अपने पहला परमाणु बम बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैनहट्टन प्रोजेक्ट के तहत। नेक्स्ट है क्लीमेंट एटली किस पार्टी के नेता थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेबर पार्टी के।
पिंजर कहानी की लेखिका कौन है? तो वो है अमृता प्रीतम। नेक्स्ट है पाकिस्तान का कौमी तराना किसने लिखा था? तो वो थे हाफिज जालंधरी ने। नेक्स्ट आपके 101 से 150 तक क्वेश्चन रहेंगे आर्ट ऑफ टीचिंग के। देखिए तो इसका फर्स्ट ही रहेगा ये, शिक्षा के उद्देश्य को निर्धारित करने में प्राथमिक उत्तरदायित्व होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समाज का। नेक्स्ट शिक्षा के उद्देश्य की आधारशिला है, तो वो है आपका दर्शन शास्त्र। शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति का मुख्य स्रोत क्या है? तो वो है पाठ्य चर्चा। इनमें से एक शिक्षण लक्ष्य नहीं है, तो वह है शिक्षार्थी का मूल्यांकन। नेक्स्ट है, इनमें से एक सामाजिक कौशल सहयोगी कार्य योजना से विकसित नहीं होती है, तो वो है प्रतिस्पर्धा। पाठ योजना में गृह कार्य संबंधित होना चाहिए पूर्व ज्ञान से। विशिष्ट उद्देश्य की उपलब्धि सुनिश्चित करने हेतु उपयोग होता है, तो वो होता है मूल्यांकन का। पाठ योजना में शिक्षण बिंदु का उल्लेख होता है प्रथम पंक्ति में। पाठ योजना का महत्वपूर्ण उद्देश्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का पूर्वानुमान लगाना। नेक्स्ट, ब्लूम के वर्गीकरण के अनुसार मनोवृत्ति निर्माण का उच्चतम स्तर है, तो वो है चरित्र चित्रण। सूक्ष्म शिक्षण की कुल अवधि होती है, तो वो होती है बीस, सॉरी, छत्तीस मिनट। अभिक्रमित अनुदेशन का उपयोग किया जाता है, तो वो है प्रस्तुतिकरण में। अंतःक्रिया विश्लेषण प्रणाली के उद्देश्य हैं ए और बी दोनों, यानी कक्षा में अंतःक्रिया द्वारा शिक्षक के व्यवहार की पहचान और शिक्षक व्यवहार के बारे में वस्तुनिष्ठ आंकड़े क्रमबद्ध अभिलेख इकट्ठा करना। सीखने की अक्षमता है, तो वो है तंत्रिका विकार। कक्षा प्रबंधन के अधिगम गतिविधियों में शामिल नहीं है, तो वो है छात्रों के बीच प्रतिस्पर्धा। पुस्तकालय प्रदान कर सकते हैं ए और बी दोनों को। निम्नलिखित में से कौन सा घटक पुस्तकालय के लिए आवश्यक है, तो वो है अधिगम। एक शिक्षक को पूछना चाहिए अर्थपूर्ण प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षक की असफलता का मुख्य कारण है, तो वो है विषय के ज्ञान पर पकड़ का अभाव। नेक्स्ट, शिक्षक को अपने शिक्षण काल में महारत हासिल करना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी शिक्षण विधियों में समान रूप से। नेक्स्ट है ज्ञान है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूचना।
निर्माणात्मक मूल्यांकन किया जाता है तो वो किया जाता है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान। नेक्स्ट, रुचि के मूल्यांकन के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? तो वो है निर्धारण मापनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पाठ्यचर्या प्रारूप का प्रकार नहीं है? तो इसमें आ जाएगा राइट आंसर शिक्षक केंद्रित। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यचर्या की प्रकृति नहीं है? तो वो है सक्रिय। प्रजातंत्र के सामने सबसे बड़ी चुनौती है तो वो है कट्टरवाद। शिक्षक को सभी छात्रों के साथ व्यवहार करना चाहिए दोस्त की तरह। नेक्स्ट, विफलता हमारी सर्वोत्तम शिक्षक हो सकती है अगर हम विफलता का कारण जान लेते हैं और एवं पहले से ज़्यादा उत्साहित होकर श्रम करते हैं। चॉक बोर्ड एक प्रकार का शिक्षण सामग्री है तो वो है दृश्य। टेलीविज़न है तो वो श्रव्य और दृश्य दोनों सामग्री है। हर एक वंश के संस्थापक कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, बिंबिसार। निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी का भारत में सबसे बड़ा क्षेत्रफल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, जलोढ़। अभी हमारे जीके के क्वेश्चन आ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी। ये गलत दिया हुआ है। 1938 में बिहार की निर्वाचित सरकार ने किस कारण से त्यागपत्र दिया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजनीतिक कैदियों की रिहाई के लिए। समाचारों में रहा यूएल पिन किस क्षेत्र से संबंधित विशिष्ट पहचान संख्या है? तो वो है भूमि संसाधन से। कांसा एक मिश्र धातु है जिसे निम्नलिखित में से किन्हें पिघलाकर बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टिन और कॉपर को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से हाथियों के बारे में सही कथन चुनिए। तीन महीने के हाथी के बच्चे का वजन सामान्यतः लगभग 100 किलोग्राम होता है। वयस्क हाथी एक दिन में 200 किलोग्राम से अधिक पत्तियों और झाड़ियों को खा सकता है। हाथी बहुत अधिक आराम नहीं करते और वो दिन में दो से चार घंटे ही सो पाते हैं। हाथी कीचड़ और पानी से खेलना पसंद करते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सी और डी। बिहार राज्य के लोगों के लिए निम्नलिखित में से मधुमक्खी पालन कार्यक्रम आरंभ करने की वर्ष की सर्वश्रेष्ठ अवधि कौन सी है? तो वो है अक्टूबर से दिसंबर।
नेक्स्ट है, अभी कथन दिया है कि दाब लगाने पर गैसों को आसानी से संपीड़ित किया जा सकता है और जब हम किसी गैस पे दबाव लगाते हैं तो गैसीय कणों के बीच अंतरा अणुक स्थान कम हो जाता है और यह आसानी से इस संपीड़ित हो जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है, परंतु आर क्या कर रहा है, ए की सही सॉरी दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट है, मनाली में ढालू छतों वाले मजबूत बांसों के खंभों पर बने ऊंचे उठे हुए लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। मनाली में बारिश बहुत अधिक होती है और बर्फ भी पड़ती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए गलत है और बी सही है। निम्नलिखित में से कौन सा 3650 का एक गुणनखंड नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ। एक सौ लाख को निम्नलिखित रूप में भी जाना जाता है, तो वो है एक करोड़। प्रियदर्शनी ने चार फोर पॉइंट एट के जी बादाम, पच्चीस सौ ग्राम किशमिश और थ्री पॉइंट फाइव के जी काजू को मिला दिया। इस मिश्रण के बराबर बराबर तीन दर्जन पैकेट तैयार हुए, तो वो कितने ग्राम के होंगे? तीन सौ ग्राम के। एक वर्ग की भुजा पाँच सेंटीमीटर है, यदि इस वर्ग की भुजा दुगनी कर दी जाए तो नया क्षेत्रफल कितने गुना हो जाएगा? तो वो हो जाएगा आपका चार गुना। नेक्स्ट, रूबी ने कार से इतने बजे अपनी यात्रा शुरू की और उसी दिन इतने बजे यात्रा समाप्त की, तो यात्रा पूरी करने में लिया गया समय होगा तो वो होगा चार घंटे पच्चीस मिनट। अपराध का दंड, तो विलेख का क्या हो जाएगा? आनंद। वह शब्द चुने जो समूह के अन्य शब्दों से सबसे कम मिलता जुलता है, तो वो है ग्रेनाइट। नेक्स्ट आपका आंसर आ जाएगा एट। यदि डेयर को 1083 के रूप में कोडित किया जाता है तो फैट को 2093 के रूप में कोडित किया जाता है, तो फेयर को किस रूप में कोडित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Two eight sorry two zero eight three. Last question है, मार्कंडेय राजीव की माँ के पिता है। मार्कंडेय के तीन भाई हैं, उनमें से एक का पोता अभी है, राजन अभी का पुत्र है और राजन राजीव से संबंधित है, तो वो क्या हो जाएगा? भतीजा। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.